हेलो ट्रेडर्स, मैं विद्यासागर, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चलिए देखते हैं कल के दिन निफ्टी और बैंक निफ्टी में हमें किस तरह के मोमेंटम्स देखने को मिल सकते हैं। तो जैसा कि अभी हमने यहाँ पे निफ्टी का पाँच मिनट का चार्ट ओपन कर लिया है। अगर दोस्तों आप हमारे रेगुलर यूजर हैं तो आप सभी को पता होगा, हमने आपको कल की वीडियो में स्पेशल कहा था कि हम जैसे ही मार्केट ओपन होगा हम क्या करेंगे, पाँच मिनट के रेड कैंडल का वेट करेंगे, उसके नीचे हम यहाँ पे पुट की पोजीशंस को बनाएंगे, इस कैंडल के हाई का सिर्फ एसएल लेंगे, इससे ज़्यादा बड़ा एसएल नहीं लेंगे। अगर दोस्तों आप लोगों को मैंने बताया भी था कि अगर आप हमारे फ्री वाले ग्रुप में भी ज्वाइन हो जाइए अगर आप चाहते हैं तो। देखिए दोस्तों, जैसा कि हमने अपने फ्री वाले ग्रुप में भी आप सभी को बीस हज़ार सौ का पुट दिया था जो कि उनतीस के लेवल पर, तो जैसे ही दोस्तों हमारा यहाँ पे लेवल एक्टिवेट होता है तो आप देख सकते हैं दोस्तों आपको कितने अच्छे यहाँ पे टारगेट्स देखने को मिले हैं। हाईएस्ट दोस्तों आप सभी को यहाँ पे 96 तक के टारगेट्स देखने को मिले, जो कि दोस्तों हमने आप सभी को यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रोवाइड किया था, जिसका कोई भी चार्जेस नहीं था। तो अगर दोस्तों आप हमारे फ्री वाले ग्रुप में भी ज्वाइन होते एंड आपने यहाँ पे टू लॉट्स भी बाय किया होता तो आपको ईजिली पाँच छः हज़ार का प्रॉफिट्स हो गया होता, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में, जिसका कोई भी चार्जेस नहीं था। तो अभी आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, जल्दी से जाइए power of setups, ये हमारा प्रोफेशनल चैनल है जिसको जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। तो जैसे ही दोस्तों यहाँ पे ये लेवल ब्रेकडाउन हुआ तो आप सभी को एक फ्लो में यहाँ पे अच्छा खासा डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिला और हमने आप सभी को कहा था कि दोस्तों यहाँ पे आपको बीस हज़ार के आसपास एक मार्केट सपोर्ट लेते हुए दिखेगा और मार्केट ने एग्जैक्टली वहां से सपोर्ट लिया एंड फिर दोस्तों यहाँ पे मार्केट अप साइड की तरफ चला गया। एंड अगर दोस्तों हम लोग देखेंगे तो आज हमें एक चीज़ यहाँ पे देखने को मिली है कि मार्केट जहाँ पे ओपन हुआ था ऑलमोस्ट उसी रेंज के आसपास यहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों क्या है, मार्केट में एक बहुत अच्छी यहाँ पे शार्प अपसाइड का मोमेंटम आप सभी को देखने को मिल रहा है, क्योंकि देखिए इतनी गिरावट के बावजूद भी मार्केट ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। तो that's mean क्या है, यहाँ पे बायर्स अच्छे खासे हैं, यहाँ पे निफ्टी काफी अच्छा स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिल रहा है। तो चलिए एग्जैक्टली हम लोग देखते हैं कल के दिन कहां पर किस लेवल पे बाइंग और सेलिंग कर सकते हैं। अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है बीस हजार एक सौ पच्चीस के आसपास में, तो आपको क्या करना है, तो आप देखेंगे दोस्तों ये जो आज का हाई है मार्केट का बीस बीस हजार एक सौ पचास, तो जैसे दोस्तों ये लेवल यहाँ पे ब्रेकआउट करता है मार्केट तो आप सभी को यहाँ पे बिंदास होकर कॉल साइड की पोजीशंस को बना लेना है और आपका दोस्तों स्टॉप लॉस यही होना चाहिए बीस हज़ार एक सौ पच्चीस के आसपास का, उससे ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस आपको लेने की जरूरत नहीं है। एंड दोस्तों आपको यहाँ पे फिर आप देखेंगे तो बीस तो बीस हज़ार दो सौ का पहला टारगेट आप सभी को एंड फिर दोस्तों बीस हज़ार दो सौ पचास तक का एंड बीस हज़ार तीन सौ तक के भी आप सभी को टारगेट्स फिर देखने को मिल सकते हैं। अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे बीस बीस हज़ार दो सौ के आसपास गैप अप ओपन हो जाता है तो आपको क्या करना है, तो आपको दोस्तों थोड़ा सा वेट करना है, इमीडिएटली आपको बाइंग में नहीं जाना है क्योंकि मार्केट का एक ऑल टाइम हाई यहाँ पर है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ से थोड़ी सी आप सभी को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। तो जैसे ही दोस्तों मार्केट इस लेवल पे आएगा बीस हज़ार एक सौ के लेवल पे, तो आपको मार्केट यहाँ पे एक सपोर्ट लेते हुए दिख सकता है। लेकिन दोस्तों आपको फर्स्ट पुल बैक में यहाँ पे कोई बाइंग की पोजीशंस को नहीं बनाना है। जब मार्केट कुछ इस प्रकार का प्राइस एक्शन बनाएगा then आप यहाँ पे अपनी बाइंग की पोजीशंस को बना सकते हैं और आपको दोस्तों यहाँ पे बीस हज़ार एक सौ तीस, एक सौ पच्चीस का आपको स्टॉप लॉस लगाना है। इससे ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस लगाने की कोई जरूरत नहीं है। एंड फिर दोस्तों आप सभी को फिर से मार्केट में बीस हज़ार दो सौ और फिर दोस्तों बीस हज़ार दो सौ पचास और तीन सौ तक की ईजिली टारगेट्स देखने को अपसाइड की तरफ मिल सकते हैं। अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे बीस हज़ार सौ के आसपास ग्लोबल मार्केट के कारण gap down ओपन हो जाता है तो आपको क्या करना है, तो आपको दोस्तों यहाँ पे फिर से वेट करना है, क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या है, मार्केट का एक हाई था आज के दिन और यहाँ पे मार्केट का एक लो है। फिर मार्केट क्या होगा दोस्तों, इस रेंज में कहीं ना कहीं फंसने वाला है, क्योंकि ये क्या होगा, यहाँ पे देखिए बायर और सेलर अच्छी क्वालिटी के साथ में आए हैं, तो यहाँ पे क्या है, फिर मार्केट अपने आप को एक रेंज बाउंड में रखेगा। एंड दोस्तों फिर आपको कल के दिन फिर कोई खास बड़ा मोमेंटम भी देखने को नहीं मिल सकता है। मोमेंटम आपको दोस्तों कब मिलेगा, जब यहाँ पे मार्केट बीस हज़ार के नीचे ट्रैवलिंग करने लगेगा, then आपको एक डाउन साइड का यहाँ पे मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अदरवाइज दोस्तों आप सभी को यहाँ पे फिर मार्केट साइडवेज भी देखने को मिल सकता है। एंड चलिए दोस्तों अभी हम देखते हैं बैंक निफ्टी में हमें किस तरह के मोमेंटम्स देखने को मिल सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों अभी हमने यहाँ पे बैंक निफ्टी का पांच मिनट का चार्ट ओपन कर लिया है। आप देखेंगे यहाँ पे बैंक निफ्टी में भी आज अच्छी खासी आप सभी को गिरावट देखने को मिली एंड ये इतना रिकवरी नहीं कर पाया जितना कि आप सभी को निफ्टी में यहाँ पे एक रिकवरी देखने को मिली है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो कैंडल है ये आपको रेड में क्लोज होते हुए दिखी है। लेकिन दोस्तों आप यहाँ पे डे वन का चार्ट देखेंगे तो यहाँ पे मार्केट अपने आप को एक लेवल से यहाँ पे ब्रेकआउट के लिए रेडी हो रहा है। लेकिन दोस्तों आपको क्या है, अभी ये जो हाई आपको देखने को मिल रहा है चवालीस हज़ार सात सौ अड़तालीस के आसपास, यहाँ पे आपको वेट करना है थोड़ा सा, क्योंकि मार्केट क्या है अभी इस लेवल के आसपास में अपने आप को एक रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पे ले रहा है। तो यहाँ पे क्या है दोस्तों, ये जो लेवल है ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है चवालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास में एंड दोस्तों जैसे ही ये चवालीस हज़ार छः सौ का लेवल क्रॉस होता है तो आप यहाँ पे बिंदास होकर बाइंग की पोजीशंस को बना सकते हैं। और आपको दोस्तों यहाँ पे जो ऐसा लगाना है वो चवालीस हज़ार पाँच सौ का, इससे ज़्यादा बड़ा ऐसा लगाने की कोई जरूरत नहीं है। एंड दोस्तों आप सभी को जो पहला जो टारगेट देखने को मिलेगा वो चवालीस हज़ार सात सौ एंड दोस्तों चवालीस हज़ार आठ सौ और फिर दोस्तों आप सभी को पैंतालीस हज़ार तक के भी टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको एक चीज़ का जरूर ध्यान ध्यान देना है, अगर मार्केट यहाँ पे gap down ओपन हो जाता है चवालीस हज़ार चार सौ के आसपास पे, तो फिर आप देखेंगे ये कहीं ना कहीं क्या है, मार्केट में आज एक लो जो लगा है चवालीस हज़ार दो सौ अस्सी के आसपास में मार्केट यहाँ पे एक सपोर्ट लिया है। तो मार्केट जब इसके नीचे यहाँ पे ट्रेवल करने लगेगा एंड रीटेस्ट करके जब नीचे की तरफ आता है तो आप यहाँ पे पुट की पोजीशंस को बना सकते हैं। एंड दोस्तों आप सभी को यहाँ पे फिर चवालीस हज़ार तक के भी इजली टारगेट्स देखने को डाउन साइड की तरफ मिल सकते हैं। अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे ग्लोबल मार्केट के कारण चवालीस हज़ार सात सौ के आसपास गैप अप ओपन होता है तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है, क्योंकि दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पे आज एक अच्छा फॉल आप सभी को देखने को मिला है। तो अगर ये इस लेवल को ब्रेकआउट करता है तो आपको इसके ब्रेकआउट पे यहाँ पे बाइंग की पोजीशंस को नहीं बनाना है। और दोस्तों जब ये यहाँ पे ब्रेकआउट के बाद रीटेस्ट करेगा, इस लेवल को जब रीटेस्ट करेगा एंड दोस्तों यहाँ पे जब पुल बैक लेगा तो आप दोस्तों इसके हाई पर यहाँ पे बाइंग की पोजीशंस को बनाएंगे एंड दोस्तों आप सभी को यहाँ पे पैंतालीस हज़ार तक के फिर ईजिली टारगेट्स देखने को मिलेंगे। तो अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो मैं आपको फिर से बोलता हूं, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसका कोई भी चार्जेस नहीं है एंड आप दोस्तों हमारे यहाँ पे कॉल से भी अच्छा खासा यहाँ पे पैसा बना सकते हैं। मैं आशा करता हूँ दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।